नमस्कार, आप देख रहे हैं Pratapgarh blogs official. हम हैं राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं अपने पशुओं को, गाय या भैंस को क्रॉस कराने के या एआई कराने के 18 दिन के बाद ही हम पता कर सकते हैं कि हमारी पशु गर्भवती है या खाली है। बहुत ही आसान है। कुछ ऐसे मैं आपको पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आप कंफर्म कर लेंगे कि हमारी पशु गर्भवती है या नहीं गर्भवती है। आप भी अगर एआई करा दिए हैं, क्रॉस करा दिए हैं, 8 दिन हो गया, 10 दिन हो गया है, 18 दिन हो गया है या उससे ज़्यादा हो गया है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में आपको फुल जानकारी मिलेगी। वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाए भले, लेकिन संपूर्ण जानकारी के साथ ही वीडियो आप लोगों के पास मिला है। तो सब कुछ वीडियो बताऊंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और पशुपालन से वीडियो देखना पसंद करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें। मन में सवाल सुझाव है तो नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर हम किसान भाइयों बात करते हैं 18 दिन के बाद, इससे पहले की हम बातें जान लेते हैं कुछ और पॉइंट्स, जिससे इससे पहले ही हमें कंफर्म हो जाता है कि हमारी पशु गर्भवती नहीं है। हाँ, लेकिन 100% नहीं हो सकता, होने को तो कुछ भी हो सकता है। ऐसा हम भी नहीं कह सकते कि 100% गर्भवती नहीं है कि 100% गर्भवती हो गई है। हाँ, होने कुछ भी हो सकता है। गर्भवती होने के अगर चांस की बात करें, मान लो 2%, 1 से 2% गर्भवती हो सकती हैं और उसके बाद नहीं भी हो सकती। जो हम पॉइंट बताने जा रहा हूँ ये पॉइंट्स क्या है। अगर ऐसा सिम्टम्स दिखाई दे रहा है समझ लीजिए आपका पशु गर्भवती नहीं है। अ, 18 दिन के पीछे हम चले जाते हैं, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ऐसा। तो जो 18 दिन के बाद बताऊंगा उससे आप कंफर्म हो जाएंगे कि ये गर्भवती हो गई है या गर्भवती नहीं हुई है। देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एआई या क्रॉस कराने के बाद 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन या 6 बाद, दिन बाद, या कभी-कभी जो है उसी दिन दिखाई देता है। जैसे कि अपने पशुओं को हम बुल से क्रॉस कराते हैं या भैंसे से या डॉक्टर द्वारा एआई कराते हैं। ऐसा कभी-कभी देखने को मिल जाता है कि हम बुल से क्रॉस करा देते हैं तो हमारे पशु फटा-फटा दूध जैसा, दही जैसा, मट्ठे जैसे, छाछ जैसे या पीला-पीला ज़्यादा ज़्यादा discharge करने लगती हैं। ऐसी स्थिति में समझ लीजिए कि आपकी जो पशु है वो गर्भवती नहीं है। अगर इस तरह का discharge दे रही है तब, अगर इस तरह का discharge दे रही है तो समझ लीजिए गर्भवती नहीं है। गर्भवती होने के कुछ चांस हो सकते, बहुत कम ही, 2%, 98% मान के चलिए वो गर्भवती नहीं हो सकती। क्योंकि ऐसे अगर सिम्टम्स दिखाई दे रहा है, इस तरह के आपके पशु अगर discharge दे रहा है तो ये बच्चेदानी का इन्फेक्शन का एक सिम्टम्स है, बच्चेदानी इन्फेक्शन की एक पहचान है। अगर ऐसे में तो आप कंफर्म कर लीजिए। और जो ये फटा-फटा दूध जैसा, दही जैसा निकलता है, अधिकतर एआई से बहुत कम ही चांस होता है कि ऐसा हो।
अधिकतर जो चांस बन जाता है वो बुल द्वारा होता है या भैंसे द्वारा होता है। कैसे? जैसे किसी पशुओं को इन्फेक्शन है, गाय या भैंस को, और हम बुल से क्रॉस करा देते हैं उस बुल को, तो क्या है, उस गाय भैंस को इन्फेक्शन है बच्चेदानी में, तो वो इन्फेक्शन उसके शरीर में भी आ जाता है। फिर वो बुल जिस पशु को क्रॉस करता है उसे भी इन्फेक्शन हो जाता है। तो इस कारण से बुल में भी इन्फेक्शन फैल जाते हैं। तो ऐसा होता है कि इन्फेक्शन दिखाई देता है। ये जो इन्फेक्शन है क्रॉस कराने के उसी दिन दिखाई दे सकता है, दूसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन भी दिखाई दे सकता है। अब हम किसान भाइयों बात कर लेते हैं कि जैसे गर्भवती नहीं है, बुल का जो क्रॉस करा दिया गया है, इन्फेक्शन हो गया, तो देखो अगर इन्फेक्शन है तो अपने नज़दीकी पशु डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं, उसे दिखा सकते हैं। और उसके बाद अगर आप देसी उपचार करना चाहते हैं, देसी उपचार बहुत से हैं, आपको वीडियो मिल जाएंगे, उस तरह से आप उपचार कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं, अगर आपकी पशु एआई करा दिए हैं, क्रॉस करा दिए हैं, इस तरह का discharge नहीं दिया, कोई discharge जो हमने बताया फटा फटा दूध जैसा, दही जैसा, मट्ठे जैसे, पीला ज़्यादा मात्रा में पर डे कर रही है, अगर इस तरह का discharge नहीं दिखाई दिया, तब एक और कमी दिखाई देती है। जैसे आप अपने पशुओं को समय पर डिवॉर्मिंग नहीं कराते, यानी पेट में कीड़ी मारने की दवा, बछड़ी हो, कटड़ी हो, भैंस हो, गाय हो, हमें समय समय पर डिवॉर्मिंग कराना चाहिए। पेट में कीड़ी मारने की दवा देना चाहिए, दवा सुबह खाली पेट ही देना चाहिए। जब तक उसका पेट साफ रहेगा तो भी बढ़िया बढ़िया रहता है, और पेट साफ रहेगा, डिवॉर्मिंग करा रहे हैं तो भी गर्भवती हमारे पशु जल्दी हो जाती हैं। उन पशुओं में ज़्यादा दिक्कत दिक्कत देखने को मिलता है जो पशुओं को डिवॉर्मिंग नहीं कराया जाता, कीड़ी मारने की दवा नहीं दिया जाता, उन पशुओं को भी देखने को मिलता है कि वो पशु बार बार रिपीट होती हैं। ये कोई कमी नहीं, इन्फेक्शन भी नहीं है, फिर भी बार बार जो है दिक्कत देखने को मिलता है कि बार बार रिपीट हो जाती हैं, बार बार रिपीट हो जाती हैं। अगर आप लोग डिवॉर्मिंग नहीं करा रहे हैं तो डिवॉर्मिंग ज़रूर कराइए। और जो पॉइंट आता है गर्भवती न होने के, कभी-कभी ये सब देखने को मिल जाता है कि हमारी कटड़ी है, बछड़ी है, डॉक्टर एआई करते हैं तो बोलते हैं भैया इसकी बच्चेदानी छोटी है, बच्चेदानी में गन नहीं पास हो रहा है, ऐसी समस्या आता है। ऐसी अगर समस्या आ रही है तब क्या है, तो बच्चेदानी के विकसित नहीं हुआ है, विकास नहीं हुआ है, हिट में तो आ रही है लेकिन बच्चेदानी विकसित नहीं है। इसके लिए भी क्या है, डिवॉर्मिंग जरूर कराइए, समय समय पर कराइए। ऐसे पशुओं को मिनरल मिक्सचर पाउडर अच्छे वाला दीजिए। मिनरल मिक्सचर पाउडर से क्या है, उसके बच्चेदानी का विकास होगा, ग्रोथ होगा। ऐसे में ग्रोथ हो जाएगा, उसके बाद जब हिट में आएगी तो एआई करा दो, क्रॉस करा दो, गर्भवती हो जाएगी। और, और भी अच्छे से करना चाहते हैं तो एलोवेरा भी दे दीजिए, काफ़ी लोग देते हैं, फ़ायदे भी होता है। एलोवेरा से क्या है, बच्चेदानी का जो है मजबूती बनती है, गर्भ रुकने की क्षमता बढ़ जाती है। तो इस तरह से आप दे सकते हैं। ऐसे अगर देते हैं तो हिट में आएगी तो गर्भवती हो जाती हैं।
अब हम बात कर लेते हैं कि 18 दिन के बाद, अब 18 दिन के बाद अगर हम जैसे पता करना चाहें कि हम लोग पूरा देश एक कोई सिम्टम्स नहीं दिखाई दिया जो हमने बताया कि कोई इन्फेक्शन नहीं है, तो 18वें दिन आपको क्या दिखाई देगा। 18 दिन से लेकर के 36 से 38 दिन के अंतराल में आपको सिम्टम्स दिखाई देंगे। कैसे? अगर आपकी पशु, आपको लेकिन इससे पहले रोज़ देखना है, अपने पशु का discharge देखना है, किस तरह का discharge दे रही है। अगर आपके पशु जो discharge दे रही है उसको इग्नोर नहीं करना है, ध्यान रखना है कि इस तरह का discharge दिया है। उसके बाद अगर आप पशु गर्भवती हो जाती है या नहीं होती है तो अठारहवें दिन, अठारह दिन जो होगा देखना, अगर अठारहवें दिन आपकी पशु गाय या भैंस या कटड़ी या बछड़ी पानी जैसा discharge कर रही है, पानी जैसा discharge, तब मान के चलिए कि पंचानवे परसेंट गर्भवती नहीं है, पाँच परसेंट गर्भवती हो सकती है, लेकिन इस तरह का सिम्टम्स से लगता है कि वो गर्भधारण नहीं किया है। और अगला पॉइंट की हम बात करें जिससे कि अनुमान लग जाता है, इससे पहले भी देखने को मिलता है, अठारह दिन के पहले भी आपको mota discharge भी देखने को मिल सकता है। कितने पशुपालक ऐसे भी हैं जो mota discharge देखते हैं, mota discharge दिया है फिर भी खाली निकल जाती हैं, लेकिन जो अट्ठारहवें दिन वाला आप देखेंगे इससे संतुष्ट हो जाएंगे। अट्ठारहवें दिन बाद पानी जैसा discharge दे रहे हैं तो गर्भवती होने के चांस बहुत कम है, पंचानवे परसेंट चांस नहीं है, पाँच परसेंट हो सकता है। अगला पॉइंट जो आता है, अगला पॉइंट आता है जैसा एक पशु गाय या भैंस दूध देने वाली है, दूध निकाल रहे हैं, दूध दे रही है, तो अठारहवें दिन के बाद से अगर वो <clears throat> दूध निकालने के बाद पौस जा रही है या दूध निकालने से पहले जो है थन में दूध भर जा रहा है, कभी-कभी यहाँ एक तो ये भी देखने को मिला है कि आपकी पशु का दूध निकाल लिया गया है, उसके आधे घंटे या एक घंटे बाद फिर जो है दूध भर जाता है थन में, तो ऐसा होता है तो भी खाली का सिम्टम से हो सकता है कि आपका पशु खाली है। ऐसा अगर होता है तो समझ लो धीरे धीरे हिट में आने की संभावना है। अगला नेक्स्ट पॉइंट अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट का आता है कि अगर आपकी पशु खाली है तो समझ लीजिए कि इक्कीस दिन के इक्कीस दिन से लेकर के छत्तीस दिन के अंतराल में वो कभी भी बोल सकती है, पुनः हिट में आ सकती है। ऐसे ही हिट में आ गई तो ठीक है भाई, कंफर्म हो गया कि हमारे पशु गर्भवती नहीं, हिट में आ गई, दोबारा उसे क्रॉस करा दिया जाए, एआई करा दिया जाए, समझ में आ गया। लेकिन कभी-कभी ये देखने को मिलता है कि पशु खाली है फिर भी हिट में नहीं आती। तो देखिए अगर हिट में नहीं आ रहे, खाली है फिर भी अगर असमंजस में है, तो ऐसे में क्या है कि बहुत समय किसान भाइयों को नहीं बर्बाद करना चाहिए।
गाय है तो ढाई महीने और भैंस है तो तीन महीने के बाद आप अपने नज़दीकी पशु डॉक्टर से चेकअप ज़रूर करा लीजिए। एक संतुष्टि हो जाए, कंफर्म हो जाए कि ये गर्भवती है या नहीं है। ऐसे में क्या है कि आपको कंफर्म करा लेना ही ठीक रहता है। नहीं कभी कभी देखने को मिलता है कि हमारी बोलते हैं पशु सात महीने बाद हिट में आ गई, एआई कराने के आठ महीने बाद हिट में आ गई, तो उस समय किसान को खल जाता है। और भी एक सिम्टम्स होगा, जैसे कुछ दिन और बीत जाता है, जैसे कि दो महीना हो गया या डेढ़ महीना हो गया, अगर पशु दूध दे रही है, दोनों टाइम दूध दे रही है, तो क्या है कि दूध देने में आनाकानी करने लगेगी, एक टाइम हो जाएगी। अगर एक टाइम हो रहे हो गई है तब भी आप एक अनुमान लगा सकते हैं कि हाँ एक गर्भवती हो सकती है। कुछ कुछ पशु में ऐसा भी देखने को मिला है कि गर्भवती होने के बाद वो जो है दोनों टाइम दूध दे रहे हैं तो एक टाइम देने लगते हैं। इससे भी हम एक अनुमान लगा लेते हैं कि गर्भवती हो गई है। अगर आपकी पशु 18 से 36 दिन के अंदर अंदर दोनों टाइम दूध नहीं दे रही है, उछल कूद कर रही है, एक देखिए साइलेंट हिट होता है, एक होता है बोलने वाला हिट। जो साइलेंट हिट होता है बड़ा ख़राब होता है, पशुपालक कंफ्यूज हो जाते हैं। और जो बोलने वाला हिट होता है सब पता चल जाता है कि बोल रही है हिट में है, लेकिन जो साइलेंट हिट है वो कंफ्यूजन पैदा कर देता है, किसान नहीं समझ पाते, लेकिन उसके हरकत से आप समझ सकते हैं। जैसे दूध देने वाले पशु है, वो दूध नहीं देगी, दूध निकालते समय बहुत छटर पटर करेगी, और जैसे उसका पाँच लीटर दूध है तो आपको तीन लीटर दूध पर आ जाएगी, दूध कम कर देगी। तो ये भी सिम्टम्स आपको समझ लेना है कि हिट में हो सकती है। साथ ही साथ discharge भी करती हैं, उससे भी आप पता कर सकते हैं कि हिट में हो सकती हैं। और ऐसा भी देखने को मिला है कि बहुत ज़्यादा उछल कूद करेगी, सिर को अपने जहाँ बांधे रहेंगे खूंटे में या हौदा चरही में अपना सिर को लड़ाएगी, इससे भी एक अनुमान लगा सकते हो कि ये गर्भवती नहीं है, हिट में हो सकती है। हमने जो दो पॉइंट आपको बताए हैं उससे याद रखना, अट्ठारह दिन बाद अगर पानी जैसा discharge निकले तो समझ लेने गर्भवती होने के बहुत कम चांस हैं। हाँ, अगर आपकी पशु बीच में पंद्रह दिन, सात दिन या अट्ठारह दिन के बाद हल्का पीला रहेगा, mota discharge देती है, तो एक अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें नब्बे परसेंट एक उम्मीद है कि एक गर्भवती हो सकती है, दस परसेंट न के बराबर है कि नहीं हो सकती है। कारण क्या है? अगर आप पशु discharge दिया है, सफ़ेद कलर का discharge है, अगर वो उस पर गोबर कर देती है, गोबर discharge करने के बाद गोबर कर दिया, तो क्या है, सफ़ेद कलर का discharge भी गोबर छूते ही पीला पड़ जाता है, जिससे होता है कि पीला discharge हो गया है। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, मन में सवाल है तो कमेंट करना न भूलें।